पढ़ लेते हैं सर सवाल को सारा सवाल करने में फिर आपको क्या करोगे कहता है श्री आर ओन टू हाउस हाँ यहां अलग हो गया दो घर है यह सब किसी काम का नहीं है एन्वल वेल्यू जो है एन्वल वेल्यू भी अच्छा थोड़ा नीचे कर दें अरे चलिए सवाल को इसको नीचे ठीक है तो कहता है कि एन्वल वेल्यू जो है हमारा एन्वल एज एन्वल चार्जिस एन्वल चार्जिस दे रखा है सर किसी काम का नहीं दिस हाउस रिमें वेकेट फोर दो महने के लिए सर यह खाली रहा 9,000 कुड नॉट भी रिकवर और 9,000 रिकवर नहीं किया जा सका डिफाल्टिंग टेनेंट टेनेंट डिफाल्टी से इस टेनेंट वस वेकेटेड हाउस और इस टेनेंट ने घर को खाली भी कर दिया दा कंडिशन नंबर रूल नंबर फोर सेटिसफाइड ओके सर सेकिंड हाउस इस मुनसीपल वैल्यू बहुत सारी बाते बोली यह इसमें नहीं नहीं अंजान जो हमने पहले नहीं देखा था उन सारी बातों का डिसकॉस किया गया है तो सर वो वक्त आ गया है कि आपको सेक् सम करेंगे अलग से बस मुझे फॉर्मेट बनाने दो पहले मैं समझाओंगा वो तैन हम आगे चलेंगे चलिए सर सेक्शन ट्विंटी फाइव ए आपका एरियर ओफ रेंट या अन्रिलाइज एंड नहीं लिखके दूसरा है अन्रिलाइज सर इसका मतलब क्या है थोड़ा नीचे कर दें ठीक है एक मिनट प्रएmाज सर देंड़ा नहीं झेल सर दो वो तेसे भुड़ा नहीं सर दे प्रेंटर वोड़ा नहीं बनाने ठीक है प्रखं़ा याजितल दूसराओंगड़ा एम प्रभाशवित्य झाल ढागे प्र चल्दा, एम तोड़त्वे बना मैं प्राब्यां अब मुझे जो है डिस्प्लेय पे ये प्रॉपर दिखाई दे रहा है बच्चे कह रहे हैं सर ये दिखाई नहीं दे रहा है अभी देख लेते हैं सभी को वीजुल क्लियर है बता दीजे मुझे मुझे तो प्रॉपर दिख रहा है ये कि आपको दिखना चाहिए कुछ बुच्चे कह रहे हैं थोड़ा सब नीचे कर दें पता नहीं क्यों चलिए एनिवेज हम कॉंसेप्ट को समझते हैं फिर हम उस सवाल पर बैक आ जाएंगे जिस सवाल को हमने जहां पर छोड़ा था सर क्या है कॉंसेप्ट कुश्चन में सबसे पहले हम समझते हैं एरियर ओफ रेंट एरियर ओफ रेंट मतलब होता है बाकी बस आपने मीनिंग समझ रहा है और ऐसा कोई इंप्लिमेशन नहीं होगा हमारे इस कुश्चन में या फिर इतना ज्यादा इंपक्ट नहीं आता इसका आपने एक रेंट पे आपने रेंट पे कोई घर लिया और सर ये जो घर लिया ना आपने ये लिया 2010 में और जब आपने लिया था इस मकान का किराया था 1000 2010 में मकान सस्ते पे किराय पे मिल जाया करता था और जो 1000 रुपे का आपका रेंट था उस ट्रेम ना तो आपको दिक्कत ना ही मकान मालिक को दिक्कत 2011 आया अब जिस मकान में आप रह रहे हो हर दो महिने में आपका किराय बढ़ा दिया ये भी पॉसिबल नहीं है एक साल में बढ़ाय जाए और एक साल में डबल कर दिया जाए ये भी पॉसिबल नहीं है एक नियम के तहट हम 10 परसंट या 5 परसंट का एवरी येर इंक्रिमेंट लगाएंगे या 2-3 साल बाद सर मकान मालिक के साथ जो ये किरायदार है इस किरायदार का मकान मालिक के साथ बहुत अच्छी दोस्ती है तो मकान मालिक ने बोला चलो अच्छा है एक ऐसा परसन हमारी मकान में रह रहा है जिसको कि हम जानते दीरे दीरे टाइम बीटा गया बीटा गया आगया 2015 अब किरायदार ने अभी भी कितना पेमिंट कर रहा है अब मकान मालिक की और किरायदार की दोस्ती थोड़ी जितनी अच्छी थी उतनी नहीं रहेगी मकान मालिक सोचे गया यार पांस साल होंगे मैंने बोला नहीं तो उसको भी इंसानियत कनाते बढ़ा के देना चाहिए था किरायदार किरायदार सोच रहा है बहुत अच्छा मकान मालिक है यह हमसे किराय नहीं बढ़वा रहा है तो मकान मालिक ने एक बार बोल दिया यार देखो थोड़ा बहुत किराय बढ़ा देखो तो किरायदार ने बोला ठीक असर बढ़ा देते हैं कोई बात नहीं मैं सोची रहा था आपको मैं बोल दू तो मैं आपका किराया 1200 रुपेय कर देता हूँ और यही किराया चलता रहा चलता रहा आगया 2020 अब 2020 के अंदर लोगडाउन भी लग गया और 1200 रुपे महिने का किराया जो कि आप देखो कि बहुत कम है शायद इस मकान को खाली करवा दे ये तो कहीं 5000 रुपए इसको किराय मिल जाएगा ऐसा हो सकता है ना जब जादा दिन कोई भी किराय पे रह जाता है तो मकान मालिक को दो डर एक डर तो ये भी होता कहीं कभजा न कर ले क्योंकि सारे डॉक्यमेंट इस पे बन चुके हैं अधार कार्ड बन गया राशन कार्ड बन गया और भी बहुत सारे जो डॉक्यमेंट है क्योंकि 10 साल जहां पे रहोगे तो वहां डॉक्यमेंट तो बनाओगे इना तो सारे डॉक्यमेंट भी हमारे डॉक्यमेंट पे है तो उ कैसे टेकल करूँगा उसको अब मकान मालिक ने 2020 के बाद जैसे ही हमारा आया कोविड खतम होने का ये ये 2022 2022 में मकान मालिक के थोड़ा सा ठीक हो जाए तो आप तूटेगा तो आपको जाना पड़ेगा उसने बोला के अभी देख लो एकाद कितना कब का बोला बस अभी एक-दो मैंने में हम सोचें तोड़बा लेते हैं अब खाली कर दो फटा-फट से डारेक्ट बोल नहीं सकते तो इंडारेक्ट बोल सकते हैं अब खाली करने को बोला गया किसी ने किरायदार को बता दिया भाई यह मकान तूटने वाले नहीं है आप गये थे जॉब पे अपने ड्यूटी पे गये थे पीछे से किरायदार को दिखाने के लिए लाया था यह बोल रहा था 7000 रुपे मैंने किराय देगा इसको आप निकलो और दूसरा किरायदार इसमें आ जाएगा अब ये बात हमारे जो टेनिंट है टेनिंट को पता चल गई ये बात और ये ओनर है पर टेनिंट ने बोला मालिक से देखिए भाई साब मैं जानता हूं कि किराया बहुत कम है 1200 रुपे मैं खुद इसको बढ़ा देता हूं और ऐसी बात नहीं है चलिए मैं आपका ये किराया बढ़ा देता हूं और मैं खाली अभी तो नहीं कर सकता सारे डॉक्यूमेंट है ये सारी चीचे हैं आप पहले मुझे बता देते हैं मैं मुझे पता लगा कि किसी किरादार को आपने दिखाया था किसी टेनिंट को लाए और दिखाया मकान मालिक ने बोला हाँ वो था सोच है बनाए ना बनाए कंफ्यूजन है थोड़ी सी तो चलो ठीक है किराय बढ़ा देते हैं मकान मालिक ने बोला ठीक है सर किराय बढ़ा देते हैं इसने बोला ठीक है बारा सो रुपे दे रहे हैं हम तीन हजार रुपे किराय कर देते हैं आप भी मेरी मजबूरी को थोड़ा समझ यह 3000 ठीक है अब मगार मालिक को मिल रहा था कितना मुला भईया देखो 3000 रुपे कर रहे हो मैं मान लेता हो 3000 कर रहे हो लेकिन आप सोचो كितने दिन से रह रहे हो ये 3000 रुपे काम करो आप 2022 तरह 2,017 में है ना आप एक काम करो तो 18-1800 रुपी वो भी दो मुझे तो 18-1800 इंटू में 12 17-1800 इंटू में 12 क्योंकि मैं 1200 तो दे ही रहूं इसने बोला आप back date से किराए बढ़ाएंगे आम घो यानि अभी से नहीं बढ़ाने वाले आपका back date से बढ़ाएंगे अगर ऐसा आप कर सकते हैं हमें पैसे की भी जरूरत है नहीं तो दूसरा किरायदार साथ हजार दे रहा है तो वो कम कर लेते हैं अब भाई किरायदार ने मजबूरन आके इस मकान मालिक ने अपना हाउस पॉपर्टी इंकम जो फाइल किया होगा दो हजार सत्रा में तो वहाँ पे उसने क्या दिखाया होगा ए ट्रिपल आर बारा सो रुपए इंटू में बारा चौदा हजार लेकिन बाइस के अंदर आते ही उसको पिछला भी कुछ एक्ट्रा पैसा मिलने जा रहा है तो इसे बोलते हैं एरियर आफ रेंट एरियर का मतलब होता है कि हम करेंगे हम बैक डेट से बढ़ा हुआ तो मान के चलो करेंट इयर का तो इसको कितना मिलेगा सर तीन हजार इंटू में बारा मिलने वाला है करेंट इयर का 36,000 और यहां पर कुछ लास्ट इयर के भी इंक्रीमेंटल मिलेगा कितना मिलेगा सर आप गिन सकते हो 17, 18, 19, 20, 21, 22 22 में तो बढ़ी गया 21 तक तो 17, 18, 19, 20, 21 पांस साल तो पांस साल यानि अठारा सो इंटू में पांच इंटू में डैट इस ह्यूज अमाउंट समझ रहे हो इसको क्या मैं बात कर रहे हैं की कोशिश कर रहा हूं बता रहा हूं तो जब ये मिलेगा इसको तो सर ये भी हाउस प्रोपर्टी का पार्ट माना जाएगा गवर्मेंट कहता है मान लो आप पहले ही रेंट बढ़ा हुआ लेते तो 30% का डिटेक्शन लेते तो अभी भी आपका जो भी बनता है फटा फट से कल्कुलेट करके बता दो तो मैं एक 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 जामपल में इसी कोई कवर्ड कर लेता हूं मुझे एक बार टोटल करके बता दो तो मैं इसका जीएवी बगएरा निकाल देता हूं एक बार तो सर इसका आ जाएगा एनेवी आ गया सर एनेवी मान लेते हैं इसका 36,000 है अब 24 A भी लग गया 24 B भी लग गया सर है नहीं कुछ 24 A 30% माइनस करिये तो कितना आएगा सर 30% माइनस करके दिखाएए 36,000 का 10,000 ये माइनस हो गया सर इंकम फ्रॉम हाउस पोपर्टी आगे बटा फट बताईए इंकम फ्रॉम हाउस पोपर्टी कितने 25,200 कोई नहीं है किईरैन्ट सबसे लासट में कहीं बीड में हो सकता लेखन सबसे लास्ट में खरना ठीक रहेगा करके बताईए कितना आ रहे है कि दो लाक सूला जार देख ए हो कि 24 जगह बारा रहा हं अच्छा ये बारा होगा कि एक लाक चलिए सर 1,800,000 आपने बता दिया हमने लिख दिया 1,800,000 तो सर 1,800,000 डैरेक्ट नहीं जोडना 1,800,000 का या तो आप ले लीजिए 70% या पहले इसमें से 30% घटा दीजिए क्योंकि इस 30% के benefit के आप हगदार है और फिर आप add कर दीजिए तो कितना आएगा 70% बोलूँगा तो कुछ बच्चे पूछने लगेंगे 70 कहां से आए मैं पहले इसको ऐसे करना चाहता हूँ इस सब हटा देते हैं यहां से हटाओ मैं इसको करना चाहता हूँ कितना आगया 1,8,000 less standard deduction फिर से मिल जाएगा 30% बताईए कि 30% माइनिस करने के बाद बता दो बताईए और सर अब इसको जो एड करेंगे वो आ जाएगा IHP तो कहने का मतलब है section 25A में कहा गया कि अगर कोई किरायत मकान मालिक अपना पिछला रेंट area of rent को recover करता है current year में तो वो भी house property income का part है यानि इससे एक बात proof हो जाता है आपके पास घर हो चाहे आपके पास घर ना हो तब भी house property का income generate किया जा सकता है घर ना होने का मतलब मान लेते हैं कि किरायदार जो था ये मेरा एक अब मैं अगले point पे आऊँगा unrealized rent वाले पे आऊँगा तब मैं बात करूँगा उसकी अभी जो मैंने बोला है अभी clear हो जाएगा पहले यहां तक आप देखो ये clear हुआ क्या आपको clear हुआ यहां तक कोई दिक्कत कोई परिशानी समझ में आ गया कुछ concept नहीं है हमारे पूरे question पर कोई फरक नहीं पड़ेगा कोई भी area rent है फटा फटा फट 30% माइनस करके add कर दीजे बस खतम theory आता है कि area of rent क्या होता है तो area of rent वह होता है जो back date का मुझे पैसा नहीं मिला है वो during the current year में हम receive करते हैं इसमें से 30% माइनस करके add on कर देते हैं house property के अंदर बस यही लोग के अंदर लिखा इससे ज्यादा कुछ भी नहीं लिखा यह समझ में आ गया अब अगले point पर चलते हैं सार अगला point हमारा यह यह थोड़ा सा important point बनता है मतलब area of rent से थोड़ा भारी point बनता है यह हमारा दोनों को पहले दोनों के अलग अलग section हुआ करते थे लेकिन फिर बाद में merge करके एक section बना दिया गया वही 24a में ही डाल दो दो 25a में तो सार unrealized rent की बात कर रहे हैं unrealized rent क्या होता एक बार समझ लेजिए आप unrealized rent देखिए यह मकान है और इस मकान के अंदर किरायदार है ठीक है इस मकान के अंदर कोन है किरायदार और यह है मकान मालिक यह है मकान मालिक अब यह जो किरायदार है यह rent पे ही रहेगा यह 5000 रुपे महिने के rent पे रह रहे है अब हुआ यह किरायदार मालिक जब भी जाता है किरायदार से पैसे मांगने के लिए कि भीया मेरा rent दे दो किरायदार मना कर देता है बोलता अभी नहीं अगले महने दे देंगे अभी है नहीं फिर से यह मांगने आया बोला अभी नहीं है अगले महने दे देंगे मतलब अभी इसके पास पैसे है नहीं और यह दे नहीं बादा अब फिर से यह मांगने आता है इससे किरायदा भीया किरायदे दो यह अगेन कहता है मैं अभी नहीं दे पाऊंगा मेरे पास rent का पैसा नहीं है नौकरी लगने दो मैं आपको दे दूँगा यानि इसके उपर माल लेते हैं छे महिने का पिछला किराया बांकी था जो की था हमारा 30,000 अब जब ये किराया मांगने के लिए गया तो पता चला घर खाली है क्या पता चला घर रातो रात किरायदार ने घर खाली करके चले गए अब इसका ये 30,000 अब इंकम टेक्स वाले बोलते हैं के भाईया तुम्हें हम तो टेक्स लेंगे आपसे इंकम टेक्स की जब ये रिटन फाइल करने जाएगा तो रिटन फाइल करने में लिखेगा सर एन एवी है मेरा पांच हजार इंटू में टूएल कि डैट इस शाठ हजार रुपए कितने लेखिन लेखिन ये बोलेगा सर मकार किरायदार ने पैसे नहीं दिये मुझे छे महीने के अगर इंकम टेक्स को बड़ी आसानी से मान ले ठीक है भाई नहीं दिये तो कोई काम कर तू बारत से मत मल्टिप्लाई कर तू मल्टिप्लाई कर दे किससे अगर इतनी साधारन सी बात है हटा यार इसे हम तेरी बात मान लेते हैं अगर इतनी आसानी बात होती तो सभी मकान मालिक महुंच जाते किरायदार पैसे नहीं दे रहे किरायदार चला गया बहुत सारे excuses थे और income को क्या कर देते वो जीरो कर देते कर देते ना अपने income को जीरो वो गॉर्मेंट यहां पर लेके आई ट्विंटीफाइव ए और इसके साथ बोला भाईया 25A unrealized rent का benefit लेना चाहते हो तो rule number 4 जो income tax का है उसको fulfill करना पड़ेगा rule क्या होता है सार rule का मतलब होता है कुछ section में कुछ बाते अगर छूट गई है clarity नहीं है तो rule के अंदर उसे clarity कर दिया जाता है rule number 4 लिक्या है बोला भाईया तुम यहां पर 6 से multiply करने देंगे लेकिन यहां पर कुछ बाते हैं वो बातों को fulfill करना पड़ेगा और अपने income tax officer को इस बात से सहमती देनी पड़ेगी पूरा पहला number 1 आपने recover करने का पूरा कोसिस किया हो proof चाहिए सर प्रूफ क्या देंगे recover करने का FIR की copy लाओ आपका किरायर लेके गया ना वो rent agreement बनाया होगा रेंट नहीं मिला F.I.R की copy करो नंबर दो किरायदार उस मकान में तो नहीं रह रहा आप सर ये बात दूसरी समझ में नहीं आया किरायदार उस मकान में अगर रह रहा होगा तो हम तो recovery कर लेंगे अब यहां condition बदल भी सकता है कि अग좌 फे मैंने का 30,000 आगे अव्म कान मनें किराय दे किराय दे जल्दी दे उसने गन रखा सामने js बोता क्या बोल रहें थे को उसने बोलहर नहीं नहीं बस किराय था पिछला यह मांगने आए था इसali कोई बातनी नहीं कोई बातनी नहीं हम बातनी हम जा रहे हैं यानि किरायदार इसी मकान में रह रहा है और ऐसा भी पॉसिबल रह भी रहा है लेकिन किराया नहीं दे रहा है यूपी में बहुत हुआ है ऐसा ऐसा ही है बताओ तो ये दिक्कत हो सकता है रूल नमबर टू जो टेनेंट है टेनेंट सर इस मकान में नहीं रहना चाहिए नहीं अगर रह रहा है मकान के अंदर तो FIER करो, police को बुलाओ आपने सारी कोसिस कर ली हो सारी कोसिस का मतलब आपने यहाँ पे सारा का सारा क्या किया हो उसको मतलब के गुंडों से पिटवाने की कोसिस कर लिया हो आपने उसे पैसे recover करने का मतलब हर effort लगा दिया हो और सारी बाते income tax officer को समझाओ और income tax officer हर किसी का proof लिखेगा और उसे लगेगा कि अब आप सच बोल रहे हो तो आपको 6 से multiply करने देगा नहीं तो बोलेगा भाईया तुमने rule number 4 नहीं satisfy किया हम नहीं मानते कि आपका घर का किराया नहीं मिला होगा तो सर unrealized rent का मतलब क्या होता है कि आपके मकान के अंदर किरायदार ने आपके पैसे that is unrealized rent area में क्या था? मिल गए वो कौन से पिछले आके मिल गए अब unrealized rent के अंदर आपने अभी तो सब कुछ rule number 4 satisfy कर दिया तो अब आपका एने भी क्या होगा? काईदे से देखा जाए तो एने भी होगा सर 5000 into में 6 मैंने rule number satisfy किया है income tax officer को बोला है भी अच्छे मैंने तक मैंने किरायप रखा 6 मैंने के तो किराय लेके भाग गया किरायदार इसका क्या करें? income tax ने बोला ठीक है आप इसी के ओपर टेक्स दो यहीं पर लगेगा 24A और यहीं पर लगेगा 24B यह बात थी 2020 की lockdown की 2022 आया 2022 आया और 22 के अंदर इसका फिर से यही मकान पूरा दूसरे किरायदार को दे रखा है उसने 12 के हिसाब से पूरे 60,000 रुपे दिये जो कि क्या बना सर हमारा एन ए बी जैसे ही 2022 आया नए किरायदार भीया वो तो दे ही रहे किराया यह पुराना वाला भी लॉट के आगया बोलता है भाई साब किरायदार पे मिल जाएगा क्या उसने बोला रहे किरायदार मिलेगा वो तो बाद में पहले वो जो पुराने पैसे दे हाँ वो तो मैं दूंगा वो तो मिर पास मजबूरी थी आप बार बार बोल रहे थे मिर पास पैसे नहीं थे तो आप मैं कैसे मना करता यह लो आपने 30,000 यानि 30,000 मिल गया सर 2022 में 2022 के अंदर तो हम IHP ये फाइल करने वाले थे 24 A का छोड़ो डिड़क्शन अभी हम 60,000 फाइल करने वाले थे लेकिन हमारा क्या हुआ पैसा that is unrealized rent recover हो गया unrealized rent क्या हो गया तो government कहता है भईया recover हुआ पहले तो तुमने सारे rule number 4 दिखा दिये लेकिन अब तो मिल गया अब तो दो इस पे पैसा यानि जब कभी भी आपको unrealized rent मिलेगा तो same आपका area of rent के जैसा ही होगा देखो आप इसलिए एक section में merge किया गया कि जब पैसा मिला आप क्या करिए उसके अंदर add कर लीजिए add करने के बाद आप to be continue 30% minus करके tax दीजिए बड़ी simple सी बात है मेरा question number two है अगर मान लो income tax officer यहां पे नहीं उससे सहमत होता है agree नहीं करता बलता नहीं भईया तेरा सारा F.R पता नहीं कहां से लिखवा के लिए नहीं मानते तिरको तो tax देना ही पड़ेगा उसने बुला ऐसा थोड़ी होता घुला ऐसा ही होता तेरको देना पड़ेगा टेक्स तुझे तो टेक्स देना पड़ेगा 60,000 रुपए पर मजबूरन में उस मकान मालिक ने साट पर दे धिया इसको टेक्स तभी देना है जब आपको पहले benefit ना मिला हो अगर आपने पहले पूरा पूरा टेक्स दिया है तब मिलेगा recovery होगा तब तो आपको देना पड़ेगा अब इसमें ऐसा भी हो सकता है बोला जाता है कि घर का मालिक होना चाहिए सेक्शन 22 याद दिलाता है मान लेते हैं ये मकान मालिक ने 2020 के अंदर किरायदार के साथ इतना ज़्यादा harassment किया इसको इतनी बद्वा लगी इसके मकान ही बिग गई भाई ये रोड पे आ गया 2022 में घूम रहा है ये रोड पे कुछ नहीं है इसके बास मकान पुराना किरायदार लोट के आता है बोलता रहे भाई साब आप यहाँ पे हैं मैं तो आपको किराय देने के लिए आया था बोला आप क्या किराया क्या कुछ बचाने ही सब बरबाद हो गया उसने में लिए को उसको 30,000 किराय मिला हाउस पॉपर्टी का टेक्स बर बोला सेक्शन 22 में कहता है कि घर नहीं तो किराया टेक्सेबल नहीं होगा किराया सेक्शन 22 के हिसाफ से नहीं तो बोलता है सेक्शन 25 अ भी यही कहता है कि अगर unrealized rent हुआ तो घर नहीं देखेंगे उसके उपर तुझे टेक्स है तो true and false में कोश्चन आ सकता है कि अगर किसी SSC के पास घर नहीं है और उसे rent receive हुआ है तो क्या वो under the head of house property जाएगा yes under the head of क्योंकि सुनने में कई बार ऐसे लगता रहे घरी नहीं है rent मिला है पहली बात तो question हो नहीं स या फिर unrealized rent पहले बताईए ये समझ में आगए दोनों बड़ा basic सा simple सा बात बोलू न unrealized rent मिलेगा add कर दीजिए 30% minus करके area of rent मिलेगा add कर दीजिए 30% minus करके और कुछ इसमें इतना बड़ा लंबा चोड़ा कहानी नहीं है बस simple सी बाते इसके उपर theory आता है कि unrealized और area of rent को explain कर ही है वही बाते आपको लिखना होगा और वही आपके sample paper tenure जहां भी देखोगे books में यही बाते लिखी हुई है यहां तक clear आपको सारा तो अब सवाल पर आ जाते हैं back सर इस सवाल में ऐसी कुछ बातें बोली गई थी तो सवाल पर आ जाते हैं इस सवाल को फिर से पढ़ लेते हैं एक बार हम सर सवाल में क्या कहता है दुबारा पढ़ते हैं पूरा पहले तो हमने पढ़ा ही था format बना लिया इसी topic से related सवाल है तो हम सुरू से पढ़ लेते हैं कहता है question में इसके पास दो घर है और particular financial year 2021-2011 regular में आया हुआ है यह first house का बताता है यानि हम H1 कर लेते हैं और H2 कर लेते हैं mb first house का mb बोलता है sir 24,000 है and standard rent 30,000 है sir f r बताया है नहीं तो अभी देख लेंगे और s r कहता है कितने 30,000 है it has let out 3000 पर month he made the following payment इसने 3000 रुपे के महिने पर किराय पर दिया हुआ है 3,000 रुपे महिने के किराय पर घर को दे दिया है municipal tax 6000 रुपे तो sir municipal tax हमारा allowed होगा इस पर मैं repair किसी काम का नहीं land revenue किसी काम का नहीं legal expense किसी काम का नहीं house vacated के लिए किसी काम का नहीं आपका annual charge किसी काम का नहीं this house remain vacant for two month और ये घर दो महिने वेकेंट रहा और 9,000 could not be recovered from the defaulty tenant sir दो महिने तो खाली भी रहा और 9,000 मिले भी नहीं sir दो हजार नहीं मिले हम तभी मानेंगे जब आप rule number 4 को complete कर दो तो आगे question में खुद कहता the tenant has a vacated house the condition of rule number 4 satisfied यानि tenant ने उस घर को खाली भी करवाया rule number 4 satisfy कर रहा है इसका मतलब ये सच बोल रहा है 9,000 रुपे इसको नहीं मिले होंगे इसका मतलब sir standard rent एफर तो है नहीं तो इन दोनों में से क्या लेते हैं higher जो यही आता फिर क्या लेते हैं lower तो आपको पता चल गया है sir year क्या होगा 24 year क्या होगा 24 हम इसके आगे की कहानी लेके चलते हैं second house municipal value 40,000 sir used by the hour on residence he paid 200 रुपे sir कोई मतलब नहीं है fire insurance premium 4000 रुपे municipal tax क्या मिलेगा इसको municipal tax benefit के लिए ध्यान दीजिए यह घर second किसके लिए है अपने लिए municipal tax paid करोगे तो sir नहीं मिलने वाला he also paid interest on loan sir इसका benefit मिलेगा the loan was taken repay another loan construction of house क्या benefit मिलेगा इसने ब्याज पे किया 20,000 लेकिन जो loan लिया था न वो loan घर बनाने के लिए भी नहीं लिया इसने loan घर खरीदने के लिए नहीं लिया पहले कभी loan ले रखा था घर बनाने के लिए उसको repayment करने के लिए नया loan इसने ले लिया क्या इस interest का benefit मिलेगा yes मिलेगा मैंने कहा था न कि अगर आप कोई भी loan लो या तो पुराने loan को आप repay करने के लिए ले लो तब भी आपको benefit मिल जाएगा समझे बात मैं क्या कहना चारा हूँ समझो आप loan वाले point में मैंने ये point लिखवाया था note में भी लिखवाया था in case any addition loan taken करोगे repayment के लिए तो उसका benefit आपको 24B में मिलने वाला है check कर लीजिए अब तो sir benefit मिल जाएगा sir किराया 3,000 है बात करते हैं 3,000 किराया है तो 3,000 के हिसाब से 12 महीने का कितना होना सही है sir 36,000 जिसमें minus कर दो sir कितना 2 मैंने vacant तो 3,000 into में 2 यानि 6,000 vacant जिसमें minus कर दो sir unrealized rent that is 9,000 तो कितने बचे sir 21,000 तो हमारा जो actual 8 triple R होगा that is 21,000 रुपए तल यहां देखे बच्चों ने निकाल भी दिया IHP 95,000 रुपए बाद में देखते हैं अभी कर लेंगे इसको भी verify यहां तक देखे हैं किसी को कोई doubt clear है यहां तक तो जी यह भी आ जाएगा sir हमारा 21,000 और sir इसमें से minus कर देंगे empty जो कि सवाल में given है और सवाल में given है 6000 और sir अब na भी direct लिखने जा रहा हूं में na भी क्या आएगा इसका 0 और इसका आ जाएगा हमारा 15,000 now इसके अंदर से less कर देंगे हम 24 a that is कितने percent और now minus कर देंगे 24 b interest जो कि इसके लिए था 20,000 इसके लिए नहीं था house number 2 के लिए था वैसे specified नहीं है तो हमारे house number 2 से detail है तो इसी के लिए है तो 15% इसका आ जाएगा 500 अब taxable आगे हमारा इसका minus का 20,000 और इस वाले के आ जाएगा 15 में से minus करोगे तो 10,500 अगर मेरे से सवाल पूछ लेके IHP बताईए तो IHP आ जाएगा 20,000 में से ये minus कर दोगे तो 95,000 रुपे negative का IHP आ जाएगा मैंने notes के अंदर 10 year के अंदर solution में with format दे रखा है तो आपको exam में वही format follow करना है यहाँ पर देखो सवाल करा रहा हूँ concept बता रहा हूँ तो आपको easily फटा फट होता जाए जादा से जादा कम समय में सवाल कर ले तो better है समझ मैं आगे हम कर देंगे income from house property house number 1 से हमारा 10,500 का income minus कर देंगे house number 2 से loss समझ में आई बात आपको यहां तक कोई दिक्कत कोई परिशानी